Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे, सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन R D Sharma का एक्सरसाइज वन पॉइंट टू। यहाँ पर कह रहा है कि express the following rational numbers as decimals. तो हमें इन सभी नंबर्स को क्या करना है, डेसिमल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। तो देखिए फोर्टी टू अपन हंड्रेड मैंने पहला ले लिया है, तो फोर्टी टू अपन हंड्रेड यहाँ पर करना क्या होता है कि हमेशा आप क्या करो कि डिनोमिनेटर में मतलब कि जीरोज वाले नंबर्स लाओ। जैसे कि हंड्रेड यहाँ पहले ही दे दिया है, यदि आप नहीं होता तो यहाँ पर हम क्या करते, हंड्रेड के फॉर्म में लाने की कोशिश करते, यदि आ सकता है तो। मतलब कि टर्मिनेटिंग यदि होगा तो डेफिनेटली नीचे जो है हंड्रेड आ जाएगा, लेकिन यदि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग रिपीटिंग होगा डेसिमल नंबर रेशनल नंबर तो वो नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बिल्कुल ही नीचे डिनोमिनेटर में क्या है, हंड्रेड है, तो हंड्रेड से डिवाइड कर दो डायरेक्ट, या फिर डेसिमल को दो प्लेस लेफ्ट में लेकर चले जाओ, डायरेक्टली ये रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा इसका। मतलब कि जीरो पॉइंट आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट फोर टू, या फिर आप क्या कर सकते हो फोर्टी टू में डिवाइड कर दो हंड्रेड से, तब भी कर सकते हैं। तो अभी कर नहीं सकते डिवाइड, तो जीरो पॉइंट बढ़ाना पड़ेगा और यहाँ पे हो जाएगा जीरो, फिर अब फोर टाइम्स ले जा सकते हैं तो हो जाएगा ये फोर हंड्रेड, अब ये बचेगा ट्वेंटी, फिर हो जाएगा टू हंड्रेड और टू टाइम्स जाएगा यहाँ पर, तो हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड, फिर यहाँ हो गया रिमाइंडर खत्म हो गया, तो जीरो पॉइंट फोर टू हो गया यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन इसका। सेकेंड यहाँ पर दिया हुआ है, सेकेंड है आपका three twenty four, three hundred twenty seven upon five hundred. अब देखिए यहाँ पर मैं नीचे क्या करूँगा कि इसको केवल जीरोज के फॉर्म में चेंज करूँगा, वन रहेगा और जीरोज रहेंगे। तो कैसे करेंगे हम इसको, करेंगे हम देखिए ऐसे थ्री ट्वेंटी सेवन अपान, इसको लिख सकता हूँ मैं ऐसे five into one hundred, right. और जो फाइव है इसको हमें टेन के फॉर्म में चेंज करना होगा, तो टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए नीचे और ऊपर भी कर दीजिए टू से, ताकि कोई भी फॉर्म इसमें चेंज ना हो, कोई प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, टू सेवन जा फोर्टीन का फोर, वन कैरी ओवर एंड टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा four and one five and two three जा सिक्स, तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फोर अपान ये हो जाएगा वन और one two three, three zeros. अब यहाँ पे वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो आप जानते हैं क्या करना होगा, डेसिमल तो यहाँ पर है इस समय, तो डेसिमल जो है थ्री प्लेस लेफ्ट में चला जाएगा, ठीक है, यहाँ यहाँ और यहाँ आ जाएगा, मतलब कि ये कन्वर्ट होकर हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स फाइव फोर। तो जब भी आपका ऐसा नंबर हो जो कि टर्मिनेटिंग डेसिमल हो, मतलब आपको समझ में आ जाए कि डिनोमिनेटर है उसके फैक्टर्स टू या फाइव आ रहे हैं, तो हमेशा उसको इस फॉर्म में चेंज कर लीजिए, इस फॉर्म में, मतलब कि वन And number of zeros means one ten hundred one thousand ten thousand one lakh one crore likewise okay चलिए थर्ड करते हैं यहाँ पर। तो थर्ड पार्ट है आपका फिफ्टीन अपन फोर अब देखिए यहाँ भी हम वैसे ही करेंगे जैसे यहाँ पे किए थे, क्योंकि आपको ये एक प्रोसेस मिल जाए, एक सिंपल तरीका मिल जाए जिससे कि आप किसी भी नंबर को आसानी से कन्वर्ट सकें कन्वर्ट कर सकें डेसिमल के फॉर्म में। तो यहाँ पर करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर फिफ्टीन अपान फोर को ले सकते हैं टू इंटू टू, और इस वाले टू में यदि हम फाइव से मल्टीप्लाई कर लें और इस वाले टू में यदि फाइव से मल्टीप्लाई कर लें तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, हंड्रेड में। और ऊपर भी करना पड़ेगा आपको ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई, क्योंकि नीचे ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किए हैं, तो ऊपर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव होता है तो फाइव हो जाएगा, और twelve carry over and twenty five twenty five and twelve thirty seven, three hundred seventy five हो जाएगा, अपान नीचे हो जाएगा क्या हंड्रेड, तो डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव, है कि नहीं। डेसिमल यहाँ पर है तो टू प्लेस लेफ्ट में जाएगा तो आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव। बस इतने क्वेश्चन दिया हुआ है वन में। अब इसी का हम सेकंड पार्ट करेंगे सेकंड वीडियो में, तो देखते रहिए। Thank you so much for watching, bye.